दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। दोस्तों आज का वीडियो हमारा है डैम्पनेस पे। सामने देख के आपको आइडिया हो गया होगा कि क्या वीडियो लेके आया हूं। तो आज ऐसा इलाज लेके आया हूं डैम्पनेस का जो हम खुद यूज़ कर चुके हैं और अच्छा रिजल्ट भी मिला है। तो आज मैं फुल प्रोसीजर बताऊंगा कैसे आप इस डैम्पनेस से निजात पा सकते हो। सीलन जो हो जाती है घर में, ये काफ़ी ख़राब चीज़ है। अगर ऐसी सीलन आपके घर में है, थोड़े बहुत क्रैक्स हैं, तो ये वीडियो ज़रूर देखना। मैं इनको पूरा अच्छे से फिक्स करने का पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आप इसको अप्लाई कर सकते हो। अगर पॉसिबल होगा मैं जल्दी इस पे प्रैक्टिकल वीडियो भी लाऊंगा कि खुद करके दिखाऊं। अभी हमने हाल ही में ये दो तीन घरों में करवाया ये प्रोसेस और अच्छा है, मतलब तीन चार महीने हो चुके हैं अभी। बाकी कंपनी पाँच साल का इस पर इफेक्टिव वो देती है कि पाँच साल तक वहाँ डैम्पनेस नहीं आएगी, लेकिन चार महीने से हम दो लोग देख रहे हैं वहाँ डैम्पनेस नहीं आई है। तो कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ, क्या प्रोडक्ट है, कहाँ से मिलेगा और कैसे हम उसको अप्लाई करेंगे। देखो डैम्पनेस तो घर पे आ, हर मतलब इंडिया में, इंडिया में क्या पूरे वर्ल्ड में अगर हम देखें तो हर घर में थोड़ी बहुत डैम्पनेस दिखती दिखती है। रीज़न क्या है इस पे मैं काफ़ी वीडियोस बना चुका हूँ, वो मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। बाकी अगर डैम्पनेस आ चुकी है तो उसको सही कैसे करेंगे, ये काफ़ी ख़राब चीज़ है। देखो ये सामने आप देख रहे हो पपड़ी, इससे होता क्या है, पपड़ी पपड़ी उतरने लग पड़ती है, गंदी सी स्मेल आने लग पड़ती है और काफ़ी बेकार सी दीवारें दिखती है। तो लेकिन अभी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, एक ऐसा प्रोडक्ट बताऊंगा जो इसको अच्छे से सही कर देगी और डैम्पनेस की इतनी दिक्कत नहीं आएगी। तो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको थियोरेटिकली वे से बताऊंगा, मैं जैसे कह रहा हूं मैं प्रैक्टिकल वीडियो जल्दी लाऊंगा। अभी मैं आपको एक अच्छे से तरीके से समझा देता हूँ है प्रोडक्ट क्या, अप्लाई कैसे करना है और भी कुछ बेसिक टिप्स कि अगर दोबारा डैम्पनेस आपकी दीवारों पे नहीं आएगी। देखो सीलन क्या है, अगर आपको सामने प्रोडक्ट दिख रहा होगा, इधर में सामने पिक भी है और उसका मैं नाम भी बताता हूँ। तो Dr Fixit का जो है श्योर सील जो प्रोडक्ट है उसका मैं आज आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि हमने वो यूज किया। थोड़े दिन पहले मैंने एक दो वीडियो डाली थी, उसमें भी हमने Dr Fixit का प्रोडक्ट यूज किया था। लेकिन ये काफी सस्ता और टिकाऊ है, काफी मतलब इतना महंगा नहीं पड़ेगा ये प्रोसेस, आपको सिर्फ थोड़ा सा अप्लाई करना है। ये है Dr Fixit का श्योर सील, इस पे कोड होगा सिक्स वन जीरो। तो इसकी मैं पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं कैसे आपको अप्लाई करना है। हम चलो एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे मैंने आपको दीवार दिखाई अभी, वो दीवार ही आगे, तो उसमें डैम्पनेस है चारों तरफ, मतलब सीलन है, सीलन है पूरी इधर। तो इसको सही कैसे करना है, देखो सबसे पहली चीज मैं उसका बेसिक थोड़ा बता दूं जो डॉक्टर शेयर सील है क्या। देखो ये पैकिंग में आता है, एक, पांच और बीस केजी के पैकिंग में आपको मिलेगा। दूसरा इसका रेट मैं आपको चलो अभी बता देता हूँ। इसका रेट आपको अप्रॉक्स आपके एरिया में दो सौ रुपया पर केजी मिल जाएगा, ज़्यादा महंगा नहीं है, पेंट के मुकाबले में ही है। और ये आता वाइट कलर में है और इसको अंदर की दीवारें, बाहर की दीवारें या छज्जा है, कुछ भी है जहां डैम्पनेस है वहां यूज कर सकते हो। करना यूज कैसे है, देखो करना क्या है, ये दीवार है जो जहां डैम्पनेस है इसको पहले पानी से धो लो अच्छे से, मतलब स्टील ब्रश जो आता है आपने देखा ही होगा स्टील ब्रश, उसको स्टील के दांत लगे होते हैं, उससे अच्छे से साफ कर लो, पूरा एरिया आपने अच्छे से साफ कर लेना है। फिर उसको पानी से धो देना है, मतलब पानी लेना है, प्रेशर का पानी होना चाहिए कि उसमें जो सैंड हो, छोटे छोटे दाने जो रहते हैं, पपड़ी बनी हो, कोई भी फंगस वगैरह हो, एफ्लोरेंस हो, जो व्हाइट व्हाइट कलर का जैसे मैंने दिखाया पपड़ी, सब वॉश कर लेना है। ठीक है, ये हो गया। अगर बाई चांस आपका जो प्लास्टर है, जो हमने प्लास्टर की है, वो भी थोड़ा थोड़ा खराब है अगर, तो उसको भी स्टील ब्रश मार के अच्छे से निकाल लो, टोटल क्लीन कर लो, हो गया। फिर इसको सूखने के लिए दीवार को छोड़ दो, कितने, कोई चार पांच घंटे की ये दीवार बिल्कुल सूख जाए। जब एक बार सूख गई उसके बाद क्या करना है, आपको सुपर सील की बाल्टी आती है, उसका मैं बता देता हूँ कितनी आपको लगेगी कितनी। देखो एक केजी जैसे मैंने बताया, एक केजी की भी आती है, पांच केजी की, बीस केजी भी। तो वो डायरेक्ट मिक्स आता है, उसमें ना आपको पानी डालना है, नो वाटर, कुछ भी उसमें मिक्स नहीं करना, डिल्यूट मत करना, ये चीज आपको ध्यान देनी है। उसमें एक केजी का आपने ले लिया, उसको एक आपने जस्ट जब साफ कर दिया, लूज सब निकाल दिया, फिर आपको पेंट मार देना है एक कोट ऐसे, मतलब ऐसे ऐसे ब्रश लेके ऐसे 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 जो रोलर होता है या ब्रश होता है, अच्छे अच्छे मार देना है। और मारना कितना है, एक केजी ना कितना होना चाहिए, चार टू पांच स्क्वायर मीटर। मतलब अगर ये दो मीटर ऐसे लेंगे हम, दो मीटर लंबी दीवार, दो मीटर ऐसी दीवार, वो हो गया चार मीटर स्क्वायर। ठीक है, इतने से एरिया में एक केजी लगना ही लगना चाहिए। मतलब एक केजी आप किसी बाल्टी या किसी में ले लो, उसको मारो, एक लेयर मारो, वो एक केजी इतने में एरिया में ही आपको खत्म करना है। ठीक है, लेकिन ए, एक कोट है, एक कोट में आपका वो 500 ग्राम जाएगा और एक केजी आपका दूसरे कोट में आपका 500 ग्राम जाएगा। ठीक है, एक कोट मार दिया, फिर आपको उसको चार घंटे उसको सूखने देना है, मतलब एक कोट मार के। फिर क्या करना है, चार घंटे बाद फिर से एक कोट मारना है उसके ऊपर, इसी का जो हमने एक केजी लिया होगा। ठीक है, एक कोट मारा, फिर उसको सूखने दे देना है। फिर उसको क्या करना है, अगर मतलब दो दिन तक उसको रहने दो ऐसे ही, दो दिन उसको ऐसे ही पड़े रहने देना है। फिर उसके बाद आपको पुट्टी मार दो उसके ऊपर, पुट्टी लगा दो, फिर उसके बाद पेंट कर दो। वो एरिया कभी डैम्प दिखेगा ही नहीं उसमें, मतलब पूरा साफ हो जाएगा, उधर कुछ रहेगा ही नहीं, डैम्पनेस वहां आएगी नहीं। और ये हम नोटिस कर रहे हैं चार महीने से उस एरिया में डैम्पनेस ही नहीं आई है। अगर मैं इसको फिर से क्लियर करूं, पहला स्टेप क्या था हमारा, पहला जो लूज पार्टिकल होगा, मतलब जो पपड़ी वगैरह है उसको हटा दो, हटा दी। दूसरा क्या है, फिर आपको क्या करना है, स्टील ब्रश मार के पानी मार के उसको कोई पांच से छह घंटे उसको रहने देना है। ठीक है, वो सूख गया। फिर लाना है एम श्योर सी लाया एक केजी, जितना भी एरिया है। बाकी मैं आपको बता दूं, मतलब एक केजी आपको चार से पांच स्क्वायर मीटर में लगाना ही लगाना है। एक कोट मारा उस दीवार पे, उसको सूखने दिए चार घंटे, फिर दूसरा कोट मारना है, ठीक है। फिर हमने क्या कर देनी है, पुट्टी मार देनी है, पुट्टी मारनी हो पुट्टी मार के पेंट कर देना, बस खत्म। ये हो गया हमारा ए प्रोसेस। अगर दो एम एम के उसमें क्रैक्स हैं, मतलब जैसे मैंने देखा कि काफी क्रैक्स आप सामने देख रहे हो पिक पे, क्रैक्स हैं अगर दीवारों में, तो पहले उन क्रैक्स को भर लो। क्रैक्स को कैसे भरनी है, आपने उसमें Dr Fixit का भी एक श्रिंक फ्री पेस्ट आती है, वो भर देना है, जहाँ पुट्टी भर दो, उसमें फाइबर आता है ना जो रुई होती है, रुई और पुट्टी को मिक्स करके उस क्रैक्स में फिल कर दो अच्छे से, उंगली से या जैसे भी पूरे फिल होने चाहिए। फिर उसके ऊपर ये प्रोसेस कर देना है, तो वो क्रैक्स भी छिप जाएंगे और डैम्पनेस नहीं आएगी। और एक चीज ध्यान रखना, जब भी अंदर की दीवारों में कर रहे हो तो वो देखना कि डैम्पनेस आ रही कहाँ है, तो उस तरफ भी कुछ प्रिकॉशन कर देना, प्लास्टर कर दो, Tile लगा दो कि डैम्पनेस का जरिया बंद हो जाए। देखो अगर जरिया रहेगा ना डैम्पनेस का, तो वो थोड़े टाइम बाद, कोई दो तीन चार चार पांच साल बाद वो फिर से दिखने लग पड़ेगी। डैम्पनेस का जरिया बंद कर दो। अगर छत है, छत से आ रही है डैम्पनेस, तो ऊपर भी यही आप मार दो, श्योर सील का कोट मार दो दो। तो मतलब जहां से लगता है ना कि डैम्पनेस आने वाली है, वहां श्योर सील का वो मार दो, उसके ऊपर प्लास्टर कर दो, तो आपकी डैम्पनेस नहीं दिखेगी। I hope आपको समझ आया होगा। Dr Fixit sure seal 610 ये आपको कहीं अमेज़न से मिल जाएगा या इंडिया मार्ट से आ जाता है, तो काफी जगह से आपको ये मिल जाएगा। आप यूज करके देखो, अच्छा है, प्रोडक्ट है। और मैंने प्रोसेस बता दिया आपको यूज कैसे करना है। इसके रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन रहेगा ना कि क्या है क्या नहीं अगर रही है, तो आप कमेंट करना, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। और अगर प्रोसेस फिर से जानना चाहते हो फिर हमारे WhatsApp GROUP यहाँ किसी में जुड़ लो, कमेंट करो, मैं उसमें भी आपको ये क्लियर कर दूंगा कि क्या क्या चीजें हैं। और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ऐसी वीडियोस आपको डेली मिलेंगी हमारे चैनल पे। Thank you guys.